मैं ग्राम पंचायत बालेबा से हाकमदान सरपंच प्रतिनिधि ये अपील करना चाहता हूँ करता हूँ कि अपन को ये लोकसभा चुनाव आ रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा उस दिन मतदान करवाएं और भविष्य के लिए अच्छी से अच्छी सरकार चुने और भारत का भविष्य आगे के लिए।
नमस्कार, DD SMACHAR की टीम आज ग्राम पंचायत बालेबा पहुंची है। आज हमारे साथ सरपंच प्रतिनिधि हाकमदान जी आए हुए हैं। इनसे जानना चाहते हैं इनका कार्यकाल कैसे गुजरा, जो जनता से वादे किए थे वो पूर्ण हुए ना हुए। <clears throat> सरपंच महोदय, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
नमस्कार जी।
सरपंच महोदय, चार साल जो जनता से वादे किए थे वो पूर्ण किए या नहीं किए?
ना, मेरी कोशिश है, मैंने पूरी ट्राई की है, वो करूँगा और किए भी है, और छोटी मोटी कोई कमी है तो उनका पूरा करूँगा।
सरपंच महोदय, नरेगा योजना, रोजगार गारंटी योजना, जो धरातल की बात करते हैं, यहाँ ग्रामीणों को रोजगार दिया गया?
जी हाँ।
क्या क्या नरेगा के तहत काम करवाए?
नारा वगैरह टाँके करवाए, ग्रेवल सेट करवाई और छोटे मोटे जो भी थे वो करवाई है।
करवाए। सरपंच महोदय, बात करना चाहूंगा शिक्षा पर। कहते हैं शिक्षा का दान सबसे बड़ा दान माना जाता है, ग्रंथों में भी लिखा हुआ है। आपकी ग्राम पंचायत में शिक्षा का स्तर कैसा है?
बहुत बढ़िया।
शिक्षा के प्रति आपने क्या क्या विकास कार्य करवाए स्कूलों
यहाँ स्कूल हमारे दसवीं का बोर्ड हुआ करवाया और बारहवीं स्कूल हमारे हुई है और पहले यहाँ पाँचवीं के स्कूल आठवीं आठवीं तक स्कूल हो गई हमारे चारणों की ढोणी में और देदडियार पहले पाँचवीं तो आठवीं हो गई है। बहुत बढ़िया।
सर, सरपंच महोदय, विकास स्कूलों में जैसे विकास शिक्षा कक्ष वगैरह ऐसा कुछ बनवाए हैं आपने?
नहीं, वो यहाँ नहीं हुआ अभी तक नहीं हुआ।
अभी अभी हाँ।
बी एम हमारे बी डी पी थी नहीं, इसलिए कोई इसको पंचायत में वैसे कोई बजट था नहीं, इसलिए।
अच्छा। सरपंच महोदय, भारत स्वच्छ मिशन, उसके तहत पूरा राजस्थान ओडीएफ घोषित है, आपकी ग्राम पंचायत भी ओडीएफ घोषित है, उसके तहत कितने शौचालय निर्माण करवाए हैं आपने?
दो सौ और तीन सौ के लगभग ओडीएफ हुए हैं और वो तो बन गए हैं, बाकी जो थी नहीं सर्वे के अनुसार वंचित बहुत पड़े है। अभी नाम जो है नहीं, हकीकत चीज़ थी वो पूरे सर्वे पहले जो 2011 में बारह में हुआ है वो सर्वे पता नहीं कैसे हुआ है, हकीकत नाम जो पात्र है उनको उनको लाभ नहीं मिल रहा है।
लाभ नहीं मिला। सरपंच महोदय, जो ओडीएफ जो शौचालय बने हैं आपकी ग्राम पंचायत में, क्या लोग उन्हें यूज कर रहे हैं?
बिल्कुल कर रहे, बिल्कुल कर रहे।
बिल्कुल कर रहे हैं। सरपंच साहब, बाड़मेर जिले में सबसे बड़ी किल्लत है वो है पानी की। आपकी ग्राम पंचायत में पानी की कोई समस्या है? सम, समस्या के समाधान के लिए कुछ आपने करवाया है?
नहीं है, समस्या तो है। हमारे यहाँ ऊपर मिल पुराना है, उसमें मोटर डाली हुई है, लोरिंग है वाटर बॉक्स का, वो सप्लाई हो रही है। और वैसे दो सिंगल फेस के ट्यूबवेल करवाई है, पर जो भी समस्या मूलभूत है वो अभी तक हल नहीं हुई। बाहर का पानी नहीं आ रहा, कम पैसे के कारण जनसंख्या ज़्यादा है, पानी की कमी थोड़ी महसूस हो रही गाँव को।
महसूस हो रही है। सरपंच महोदय, शिक्षा पे आपने विकास कार्य करवाए और पानी पर आपकी ग्राम पंचायत में समस्या है। अब मैं व्यक्तिगत एक प्रश्न पूछना चाहूंगा, आज सरकार सरपंचों को मानदेय पैंतीस सौ से चार हजार रुपये दे रही, क्या आप इनसे संतुष्ट हैं?
नहीं, वो तो क्या संतुष्ट है, उससे तो कुछ होने वाला ही नहीं। चार हज़ार रुपये तो सरपंच की मान लो मान दी है, मैं एक मंथ का <laughs> काम है।
एक मिनट। सरपंच महोदय, आज एमएलए एमपी का मानदेय बहुत ज्यादा है, उसके अनुसार सरपंच का मानदेय कितना होना चाहिए? क्योंकि सरपंच के पास भी 30-35 किलोमीटर का फील्ड रहता है, सरपंच जिला स्तरीय पे जाता है, पंचायत समिति पे भी जाता है, उसके अनुसार सरपंच का मानदेय कितना होना चाहिए?
कम से कम बीस हज़ार से ऊपर ही होना चाहिए।
बीस हजार से ऊपर होना चाहिए।
जी।
सरपंच साहब, बात करना चाहूंगा मैं भ्रष्टाचार पर। राज पीएम मोदी जब सरकार बनाई थी बीजेपी ने, पीएम मोदी हर भाषण में कहते आ रहे हैं कि भ्रष्टाचार बंद हुआ है, बंद हुआ है। क्या धरातल पे भ्रष्टाचार बंद हुआ है?
नहीं, भ्रष्टाचार तो बंद ही है, वो कर्मा कर्मिक नहीं करवा रहे, खुद करवा रहे, अपनी जनता ही करवा रही है। भ्रष्टाचार तो, तो वो मांगती नहीं है, वैसे अपने काम की वजह से देते हैं, काम तो काम के तरीके से होता करवा रहे थे, अपनी जनता ही करवा रही है, भ्रष्टाचार कोई
हम्म, हम्म, इतना नहीं है।
इतना नहीं।
सरपंच महोदय, भ्रष्टाचार से बढ़कर एक चीज और ही है, नशा। जो राजस्थान के जितने भी युवा वर्ग है वो नशे से लिप्त होते जा रहे हैं, इनके रोकने के क्या उपाय हो सकते हैं?
रोकने के ये जो भी है, ये नशे तो बंद है। वैसे सरकार हमें उनको तो पैसे चाहिए, वैसे जो मान लो कि ये दारू के है, दारू का तो पहली चीज़ तो बिल्कुल ही है, सरकार गुजरात में जो करवाई है इस तरह से बंद करवा दे तो बहुत अच्छा है। सबसे ज़्यादा तो खर्च हो रहे इस दारू में ही, दारू के जो भी है नहीं, ये सिस्टम बंद कर दे बहुत बढ़िया राजस्थान सरकार।
राजस्थान बहुत बढ़िया, आपने अच्छा सुझाव दिया। अगर राजस्थान में ठेके बंद होते हैं तो आधे से ज्यादा नशा खत्म हो जाएगा। सरपंच महोदय, लोकसभा के चुनाव सर पर हैं, आगे पंचायती राज के चुनाव भी हैं, जनता जानना चाहती है कि इसमें आपकी क्या भूमिका रहेगी और आप कौन सा चुनाव लड़ना चाहोगे?
नहीं, चुनाव तो जनता पे है, जनता जो चाहेगी वो लड़ने के लिए, मान लो सरपंच का लड़ा है, पंचायत समिति का लड़वा है, जो भी है।
ये मान के चलें सरपंच महोदय, चुनाव मैदान में आप उतरोगे?
जनता चाहे तो सब जनता का तो जन, जनता चाहेगी, वैसे जनता जनार्दन ने जो कहेगी वो मानना पड़ेगा।
धन्यवाद सरपंच महोदय हमारे चैनल में बात करने के लिए। आज ग्राम पंचायत के सरपंच प्रतिनिधि ने बताया कि ग्राम पंचायत में चौमुखी विकास करवाना ही मेरा सपना है। देखते रहें DD SMACHAR। मैं शंकर बंसारी, मेरे शोगी।